अरे यार, इतनी सारी shortcut keys, किसका इस्तमाल क्या होता है? मैं तो confused हो गई जिया दोस्तों, keyboard की उपर इतनी सारी keys देखके कोई भी confused होता ही है Basically, keyboard की उपर टोटे 104 keys होती है और अगर आप beginners वो पहली बार keyboard को use कर रहे हो तो आपके मन में बहुत सारे सवाल रहे थे यार, यह keys क्या है? वो keys क्या है? यह keys क्यूं दी है? इस keys को press करने के बाद क्या होगा? ऐसे धेर सारे सवाल आपके मन में आते है और beginners क्या? ऐसे धेर सारे लोग है, जो लोग 4-5 साल से computer को use करें लेकिन उनको पता है नहीं कि keyboard के उपर यह ऊपर की दी हुई keys को क्या बोलते है नीचे की दी हुई keys को क्या बोलते है, रैट? यहा पर function keys होती ही, arrow keys होती ही अलफा Ephsek keys होती है और बहुत सारे keys का combinations भी होता है लेकिन कुछ कीज कब कैसे प्रेस करने होते और क्या प्रेस करने के बाद क्या होगा अगर आपको पता नहीं है तो यह वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं हर एक कीज को मैं दबा-दबा के बताने वालाओं तो वीडियो एंड तक देखिएगा चलिए इनकी तरह आप कंप्यूज ना हो जाए अगर आपको लगता है कि भाई यार कीबोर्ड की जानकारी पहले ले लेते हैं तो वीडियो शुरू करते हैं मैं सतिश आप सबका स्वागत करता हूँ लेट्स विगिन तो चलिए आप जानने में इंट्रेश और कीबोर्ड की उपर की सभी की इसका डीटेल एक्स्प्रेनेशन लेकिन उसके पहले मैं आपको उता हूँ कि अगर आपको ये पीडियाप डाउनलोड करना है जो स्क्रीन के उपर दिखाए दे रहा है वो पूरा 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 पीड करोगी तो study material नाम का एक tab मिलेगा study material नाम के अंदर आपको यहाँ पे YouTube चैनल प्रैक्टिस फाइल मिलेगी जहां पे यहाँ पे स्पेशली complete technology चैनल पर ये वडियो अप्लोड हो रहा है तो complete technology चैनल प्रैक्टिस फाइल वाँ पे मिलेगी और उस पे जाकर आप यह particular प्रैक्टिस फाइल वाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं जो की keyboard शॉटकट से related है या बहुत सारी shortcut keys और PDF books भी मैंने दिये वहां से आप डा तो सबसे पहले मैं आपको keyboard की उपर जितनी भी keys है उनका पहले नाम बता देता हूं मतलब यहां पे अलग-लग section की keys है तो उनको पहले मैं explain कर देता हूं सबसे पहले आपके सामने जो keyboard यहां पे दिखाए दे रहा है और उसमें जो top row में keys आ रही है F1 से लेकर F12 इसे बोला देखने वाले वो भी हम देखने वाले है और इनका अलग-लग software में कैसे इस्तमाल करेंगे यह भी practically देखेंगे लेकिन इने function keys बोला जाता है याद रखना है और उसके left में आपको एक key दिखाए दे रही है जो की ESC नाम से उसे escape key कहा जाता है तो इसका क्या use है मैं आपको बताओंगा पहले इनका नाम याद रखिए उसके बाद हम next key की तरफ मू होते उसके नीची ही आपको जो key दिखाए दे रहे है जिसमें आपको exclamatory at the rate, hash, dollar, percentage, ऐसे sign दिखाए दे रहे है और यह जो सारी की सारी keys है इन्हें alpha-numeric keys बोला जाता है याद रखिए इसमें number भी keys दिखाए दे रहे है उसके left side में आपको tap दिख रहे है caps lock shift control windows के की है फिर alt दो बार दिख रहे है control भी आपको दो बार दिख रहे है shift भी आपको दो बार दिख रहे है तो यह जो keys है इने special keys बोला जाता है जो की combination के तोर पे हम use करते है इनका क्या इस्तमाले में आपको बता क्यों डॉट फॉर्माट के साथ इसके बारे में मैंने वीडियो बनाया complete technology चैनल पर अपर आय बटन पर चेक कर सकते है क्यों इसी फॉर्मेट पर की बोर्ड के से आया क्यों इसी फॉर्मेट में की बोर्ड पे यह a.b.cd रखा गया है मतलब a.b.cd ऐसा order में क्यू नहीं है इसका reason क्या है वो आपको वहाँ पर पता चल जाएगा उस video में फिलाल यह alphabetic keys होती है इतना आपको याद रखना है right उसके बाद आपको यहाँ पर right side में arrows दिखाए दे रहे हैं like up arrow, down arrow, left arrow और right arrow इन्हें बोला जाता है arrow keys right तो यह arrow keys होती है या फिर इन्हें navigation keys भी बोला जाता है इनका इस्तमाल practically करके देखेंगे हम आगे चल कर उसके बाद उसी के उपर आपको दिखाए दे रहा है insert, home, page up, page down, delete, end यह जो keys है उसके साथ print screen, scroll, lock, pause, break यह जो keys है इन्हें extra keys कहा जाता है इनका अलग-अलग इस्तमाल होता है practically combination के साथ भी इसका इस्तमाल हम सीखने वाले है तो वो भी practically देखेंगे और उसी के साथ right side में एक panel आपको दिखाए दे रहा है जिसमें आपको 0 to 9 number दिख रहे है उसके साथ multiplication वगरा का sign दिख रहा है तो यह है नुमरिक कीज जो कि आपको यहां पे numbers टाइप करने के लिए help करता है keyboard की उपर तो इनने नुमरिक कीज बोला जाता है तो मैंने keys की आपको जानकारी दी कौन से keys को क्या बोला जाता है standard keyboard में 104 keys रहती है अगर आप multimedia keyboard यूज कर रहे है तो आपको multimedia function यूज करने के लिए जैसे वीडियो को stop करना है वीडियो का sound बढ़ाना है वीडियो को audio increase करना है audio decrease करना है video next करना है या backward करना है इसके लिए अलग-अलग keys रहती है वो multimedia keyboard के उपर available है जो की screen के उपर आपको multimedia keyboard का example मैं आपको दीखा रहा हूं तो हम standard keyboard के बारे में जान कर लेंगे जो की offices में use होता है multimedia keyboard हम तभी करीते है जब हमें कभी multimedia ज्यादा use करना रहता है video को आगे forward करना है या backward करना है इसके लिए फिलाल हम ने ये तो जान लिया कि कोन सी keys को क्या बोला जाता है like function keys कहां पे होती alphabetic keys किसे कहा जाता है alpha numeric किसे कहा जाता है numeric क्या है extra key है navigation key क्या है यह सारे keys के बारे में मैंने आपको जान करी दी अब इनका practical इस्तमाल शुरू करेंगे हम शुरू करेंगे top pro से यानि हम escape button से सबसे पहले शुरू करेंगे तो यहाँ पर मैं आ चुका और desktop की उपर अब escape button का इस्तमाल मुझे आपको बताना है तो सबसे पहले escape key का इस्तमाल मैं PowerPoint के अंदर बताऊंगा दोस्तों तो यहाँ पर मेरा PowerPoint में यह slideshow चालो यानि यह slide पुरा पुरा open है मैं इसे close करना चाता हूँ तो keyboard से मैं escape करूँगा PowerPoint का जो slideshow होता है वो बंद करने के लिए आप keyboard पे escape button प्रेस करती है वो PowerPoint का slideshow बंद हो जाएगा उसके अलावा escape का use होता है generally suppose आपने यहाँ पर start पे क्लिक किया लेकिन आपको यह window नहीं चाहिए तो आप keyboard पे escape button प्रेस कीजिए और escape button unwanted dialogue box को close करने के लिए यूज होता है जैसे आप Microsoft Word में काम कर रहे हो लेकिन unwanted dialogue box open हो रहा है या फिर आपने open कर लिया और जिसका आपको जुरुत नहीं जैसे यह font का extra dialogue box आपने open कर लिया unwanted click avoid करने के लिए जैसे close पे यहां पे अपने गलती से click कर दिया तो click करते ही वो पूछ रहा है कि यह document को save करना है क्या करना है तो मुझे इसमे कुछ नहीं करना है यह dialogue box मुझे नहीं चाहिए तो मैं escape button करना है तो escape की का use इस तरह से होता है एक तो आप powerpoint में slide show करते है सपोज यह powerpoint में मैं दुबार आता हूँ या पर F5 प्रेस करता हूँ तो मुझे इससे cancel करना है close करना या फिर कोई dialogue box मुझे close करना है तो भी मैं escape करूँ गा या फिर मैं keyboard की उपर control shift escape दबा दूँगा तो यहाँ पर task manager open होता है जिससे आपके computer का performance आप पता कर सकते हैं आपका CPU कितना use हो रहा है memory कितना use हो रहा है यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर बता रहा है कौन-कौन से applications open है यहाँ पर यह सारी चीज़े आपको यहाँ पर पता चलती है आपके computer में कुछ भी software आपने start नहीं किया लेकिन F1 प्रेस किया तो आपको यह जंब करेगा Microsoft A.J.I. Internet X Pro जो भी आपके वालेबल हो इसमें और उसमें वो बोलेगा कि क्या help चाहिए How to get help in Windows यह आपको एक menu आजाएगा इसमें आप सर्च कर सकते है अगर आप कोई software में जैसे Microsoft Word आपका start है और यहाँ पर F1 प्रेस करते हो तो एक help टास्क पेन open हो जाता है राइट साइड में और इसमें आप help ले सकते है कि आपको page setup के बारे Microsoft Word में जाना है तो यहाँ पर यहाँ पर आप F1 प्रेस कर सकते है याद रखिए F1 यह function की use होता है help में इनको open करने के लिए लेकिन Microsoft Word में control F1 अगर आप प्रेस करते हो open और close करने के लिए या फिर minimize करने के लिए इस्तमाल कर सकते है minimize हो जाता है control और F1 याद रखिए control F1 आपके सामने जो ribbon दिख रहा है वो minimize हो रहा है वो मैं practically इस्तमाल करके दिखा रहा हूँ shortcut की note down कर लिए या फिर already मैंने PDF दीदी है don't worry about it so next shortcut की की तरफ बढ़ते अब है next shortcut की app 2 तो app 2 का इस्तमाल पहले मैं desktop पे दिखाना चाहूँगा इसे मैं minimize का तो यहाँ पे folder complete technology नाम का जो कि आपको यहाँ पे दिखाए दे रहा हो राइट so मैं क्या करता हूँ कि इस folder को select करता है या इस folder पे मैंने click किया और keyboard पे मैंने app 2 button press करते ही यह folder का नाम change करने के लिए option आ चुका है मैं इसका नाम रखना चाहता हूँ learn more तो learn more मैंने नाम रख दिया जो कि हमारे एक channel का नाम है आपको पता ही होगा और मैंने बाजू में click कर दिया तो app 2 से क्या होता है app 2 से file का नाम आप change कर सकते एक फोल्डर का नाम आप change कर सकते है याद रखिए rename app 2 यह rename के लिए यूज किया चाता है अच्छा excel के अंदर app 2 का कुछ अलग इस्तमाल है इसलिए मैंने Excel यहाँ पे start करके रखा है अगर यहाँ पर पहले से कोई नाम आपने type कर दिया जो भी नाम है आपने type कर दिया सपो जो प्रेकली नाम मैंने type करमी के लिए तो पहला नाम निकल गया तो इस में मुझे वो नाम आड करना है सतिश के पहले प्रिआ नाम आड करना है सतिश डविले की बीच में मुझे क्या करना है मेरे डड़ी का नाम आड कर दो भी करना है तो मैं यहाँ पर app 2 limited प्रेस करूँ यह एड कर सकते हैं, इस तरह से आप एड कर दो, राइट और एंटर बटम पर इसको दो, एड़ीट अक्टिन यहाँ पर अप्टू का इस्तमाल आपको समझ महा होगा, एड़ीट का इस्तमाल रिनेम के लिए होता है, पाल का नाम यह फिर फूल्डर का नाम चेंज करने के लि एक रेडिमेड फॉर्मॉल उता है, is equal to rand, open bracket, close bracket, enter कीजी हैगा, यहाप एक paragraph आता है practice के लिए, अब मैं इसका print निकालना चाहता हूँ, तो मैं print preview देखना चाहता हूँ, तो मैं control f2 button प्रेस करूँगा, control f2 से print preview आता है, यहाँ पर मुझे पता चलेगा कि यह page कैसे print होगा, print preview, print निकालने के पहले आप देख पाओगे, आपका page full screen में, control f2, यहाँ पर right side में आप देख पा रहे हो, आपका पूरा-पूरा page यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, यह this one, right, so that's it, यह तो आपको पता चला, कि control f2 क meaning क्या होता है, f2 क्या होता है, और किस तरह से इसका इस्तमाल होता है, अब next shortcut की की तरफ बढ़ेंगे, जो की है function key f3, अब function key f3, Microsoft word में मैं आपको दिखाना चाहूंगा, f3 का directly use नहीं है, लेकिन shift के साथ है, मैं इस paragraph को select कर रहा हूँ, and मैं इसे zoom करता हूँ, मैं यहाँ यह changes आपको दिखाए देंगे, अगर आप notice करोगे, shift f3, क्या हो रहा है, पूरे के पूरे alphabet, जितने selected है, I am talking about selected text, तो यहाँ पे selected text में यह capital हो चुका है, दिखाए दे रहा है आपको, अगर मैं फिर से shift f3 करता हूँ, सारे के सारे small हो गे, फिर से मैं shift f3 करता हूँ, धहां से द capital हो चुका है, फिर shift f3, सभी capital, shift f3, सभी small shift f3, sentence case, capital case मतलब upper case, यानि कि पूरे alphabet capital हो जाएंगे, और lower case, इस तरह के change case यहाँ पर हम कर सकते है, keyboard के जरीए, तो अगर आपने यहाँ पर पूरा paragraph लिग दिया और आपको पता चला कि यार, सब capital में लिखना था, डोडोरी, select the paragraph, press shift f3, that's it, तो f3 का कमाल का इस्तमाल आपने यहाँ पर सीखा होगा, लेकिन excel में इसका इस्तमाल कैसे होगा, मतलब shift f3, अगर मैं excel में press करूंगा, तो क्या होगा, देखते हैं, यहाँ पर कोई number type कर लिए आपने और आपको यहाँ पर total करनी, लेकिन आपको total यहाँ जो भी formula लगाना है, उसके सबसे, तो मैंने इसे cancel कर लिए, उस dial-up box को cancel करने के लिए, मैंने escape उसके, escape बताया है, मैंने starting में, तो अब मैं shift f3 प्रेस करता हूँ, देखिए, वही आ रहा है, shortcut की से हो रहा है, मतलब मुझे यहाँ पर click करनी के अभी ज़रूरत नहीं है, right, so shift f3, Alt f4 करेंगे, इसको हम Ctrl f4 करेंगे, इसको हम Shift f4 भी करेंगे, क्या बात है, तीनों का combination यहाँ पर, अगर मैं Excel में, यहाँ पर Excel में कर रहा हूँ पहले, या फिर Word में, चो भी है, मैं Ctrl f4 प्रेस करूँगा, तो यहाँ पर पूछ रहा है कि भाई, यह close होगा document, और save करना है कि अब यह book 1 जो workbook है, close हो चुका है, Excel की फाइल को workbook बोलते है हम लोग, तो workbook close हो चुका है, यहाँ पर आपको अभी Excel दिखाए दे रहा है, Excel software चालू है, मैं Ctrl n करूँगा, तो यह नया workbook आ चुका है, book 2, Ctrl n से नया workbook आ गया, no issues, मैं फिर से यहाँ पर Ctrl f4 प्रेस करता Alt f4 से पूरा पूरा exit होता है, Ctrl f4 से बस उसके अंदर जितने workbook है एक एक करके close हो जाएंगे, और Shift f4 से अगर मैं मेरा यहाँ पर कुछ content है, और cursor यहाँ पर है, तो मैं Shift f4 यहाँ पर दबाता हूँ, तो यह क्या होगा, Shift f4 तो cursor beginning में चला जाता है, cursor आपका यहाँ पर था, Alt, Ctrl और Shift का इस्तमाल f4 के साथ, right, तो f4 हमने देख लिया, अब next shortcut की की तरफ बढ़ते है, जो कि है f5, सबसे पहले तो powerpoint में f5 का इस्तमाल आपको पता होना चाहिए दोस्तो, f5 powerpoint में होता है slide show के लिए, मतलब यह slide मुझे present करनी है, f5, यह देखे f5, फिर इसके button से exit हो ज पता है, right click refresh करते हैं, वही आप f5 बटन से refresh कर सकते हैं, अभी नए windows में जाता है refresh का जो काम है, वो कम हो गया है, पहले क्या होता था कि कभी-कभी आप desktop पे folder बनाते हैं, तो दिखाए नहीं देता था, आपको refresh करने के बाद कभी-कभी वो लोड होता था, इसलिए refresh की में आ अगर आप यहां पर यूज कर सकते हैं, अच्छा इस f5 को वर्ड में अगर आप प्रेस करते हैं, या एकसल में प्रेस करते हैं, तो आपको एक गुटू option मिलता है, कि कौन से पेज पर आपको जाना है, एंटर पेज नंबर, पेज नंबर डालो उस पेज पर आप यहां पर यहां पर special options भी गुटू के अंदर, और इसके लिए मैंने अल्रेड़ी excel tutorial channel पर गुटू special का एक अच्छा सा वीडियो बनाया है, जो कि अगर आप expert बनना चाहते हैं, सीखना चाहते हो तो एकसल tutorial channel की link description में दिये, गुटू special का वीडियो का link भी description में दिया है, आपके लिए इसलिया आपके लिए, राइट, so f5 का इस्तमाल कैसे करते हैं, यहां पर आपको समझ में है, अच्छा, f5 का और एक इस्तमाल है, जैसी कि excel के अंदर आप control f5 प्रेस करते हो, तो यह window छोटी हो जाती, right, f5 बटन से यह छोटी हो जाती, याद रखी, restore down, control f5, लेकिन control f5 को altify करना पड़ता है, altify, यह देखिए, अगर आप altify करते हो, तो यह चोटा हो जाता है, तो altify, control f5, then f5, कैसे इस्तमाल करना है, definitely समझा होगा, सारी चीज़े detail में बता रहा हो, इसलिए step by step, हर एक चीज़ का combination यहां पर मैं बता रहा हो, दोस्तो, time लगने दो, सीखना है तो time तो देना पड़ेगा, और अभी तक आप video देख रहे हो, आप smart बनना चाहते है, यह उसका sign है, फिलाल तो f6 के तरफ बढ़ते है, अब f6 का इस्तमाल बहुत ही rare करते हैं, f6 का इस्तमाल ही पताने लोगों को, लेकिन आपको कहा गया, कि f6 प्रेस करके excel के अंदर मैं अब बहुत सारी sheet है, मैं आपको example दिखाता हूँ, और आपको बोला है, आपको sheet 5, sheet 1 में जाना है, keyboard से, keyboard से, keyboard से, sheet 5, sheet 1 में, यह आपके लिए challenge बोला है, इंटर्यूव में बूचा गया, sheet 1 आप keyboard से select करो, mouse को हाथ मत लगाओ, तो आप f6 प्रेस करोगे, जैसे आप f6 प्रे प्रेस करो, कहाँ पर आ रहा है, देखिए अभी, वह ready मतलब macro की लिए चला गया, macro का वहाँ पर option से, दोबारा f6 प्रेस करोगे, तो cursor आपका यहाँ पर आ रहा है, तो tab हो रहा है, windows के अंदर, जो main menus है, उसमें वह f6 टैब कर रहा है, अपने आपको, f6 प्रेस करते ही, प्रेस करोंगा, फिर में left arrow प्रेस करोंगा, फिर में left arrow प्रेस करोंगा, शीट वन प्रेस करोंगा, एंटर, तो f6 से मैंने यहाँ पर यह मूह कर लिया, आप यह shortcut की desktop की उपर भी इस्तेमाल कर सकते है, आपको बोलाए कि right side के यह options हैं, यहाँ पर time वागेरा, इसे आप keyboard के अप्लिकेशन रहते हैं, frequently open applications, recently, frequently open के लिए हमने applications रखे, वहाँ पर आ चुकिए आप, इसमें आप F6 प्रेस करके आ चुकिए, फिर इसमें switch होना है, तो right arrow, left arrow आप आ सकते हैं, कुन से application में जाना है, तो यहाँ पर मैं F6 प्रेस करता हूँ, अभी मैं करसर यहाँ पर आ यहाँ पर देखिए, left और right arrow की से मैं in options को select कर रहा हूँ, और मैं यहाँ पर enter करके settings भी कर सकते हैं, इस पर enter करके, so F6 यह बहुत ही useful shortcut की और बहुत सरे लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, और आप जान चुके होंगे, और आपको लगा होगा यार, यह कमाल की सर ने shortcut क बताई है, तो इस बात पर इस वीडियो को like तो देदो यार, फिलाल आगे बढ़ते है, app 7 shortcut key की तरफ, अब app 7 shortcut key का इस्तमाल हम Microsoft Word के अंदर करेंगे, और वो है spilling and grammar के लिए पहले करेंगे, इसका इस्तमाल, जैसे, मैंने Microsoft Word के अंदर एक नाम लिखा है, जैसे मैंने लिखा यहाँ पर श्रीवल्ली, आजकल यही famous चला है, आम तो यही लिख देता हूं, मैं श्रीवल्ली, श्रीवल्ली spelling, I don't know, श्रीवल्ली मैंने लिख दिया ऐसे, but मुझे यहाँ पर यह spelling wrong बता रहे, श्रीवल्ली मैंने correct लिखा है, फिर भी यहाँ पर यह computer बता रहे कि यह wrong है, अगर मैंने यह इस तरह से लिखा, तो भी यह वल्ली को लॉंग बता रहे, श्रीवल्ली को नहीं बता रहे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर मुझे spelling mistake ही चाहिए तो, रेड़ वी अंडरलाइन से यह spelling mistake word में बताता है, रेड़ वी अंडरलाइन यह नहीं अपने एक word लिख दिय अपने एक और word लिख दिया, अब यहाँ पर अपने गलत word अगर लिखे, तो रेड़ वी अंडरलाइन से वह बतानी वाला है आपको, इस तरह से, तो मैं क्या चाहता हो, कि इसमें रेड़ वी अंडरलाइन हटाना चाहता है, अब श्रीवल्ली तो मेरा correct ही है, मुझे लगत हम क्या करेंगे, इसके लिए हम app 7 प्रेस करेंगे, जैसे हम app 7 प्रेस करते हैं, आपके सामने right side में, spelling grammar नाम का एक task plane open हो जाता है word के अंदर, अब यहाँ पर बता रहा है कि यह जो word श्रीवली लिखा हुआ, उससे related मेरे पास कुछ ऐसे word है, श्रीवलिक, श्रीवेल्स, वो तो बता रहा है कि यह word हमारे पास है, इसमें से कोई word आपको चाहिए क्या, इसमें से कोई word हमें नीची है, अगर हमें चाहिए रहेगा तो हम यहाँ पे change पर क्लिक करेंगे, लेकिन हम क्या दो क्या करेंगे हम यहाँ पर ignore once कर देंगे, इस पम्स करेंद का मतलब है कि यह spelling ह मुझे रोज लिखना है इस computer में तो इसे अपने dictionary में add करके रोखो next time मैं श्रीवाली रिखोंगा तो मुझे यह spelling grammar mistake नहीं दिखाना है computer को हम बोल रहे है add to dictionary add मतलब इस computer की dictionary में add होगा जब next time आप श्रीवाली लिखोगे तो यह आपको यह वाली underline नहीं दिखाएगा red bb underline बिल्कुल नहीं दिखाएगा वैसे भी underline प्रिंट में नहीं आती है but यह ठीक है आपके लिए print में नहीं आएगी यह computer आपको यह बता देता है कि आपने यह mistake कर लिए आपको preview में तो पता चल जाएगा इस word के लिए तो आपको ज़रूरी है underline आना right इसमें नहीं है तो आप इसे ignore कीजिया भी या फिर हमेशे के लिए computer में आड करना है मतलब next time आप Microsoft word चालो करोगे तो इस computer में श्रीवाली लिखोगे तो आपको वह गलत नहीं बताएगा लेकिन आपने ignore किया तो वह temporary इस document के लिए वह hide मतलब यह कर रहा है उसके underline हटा रहा है यह देखिए ignore अब उसने यह वाला word को छोड़ दिया उसने check नहीं किया क्योंकि यह correct है second वाला लेकिन computer जो नीचे लिखा गया वह गलत है और उसके लिए suggestion बता है कि आपको computer लिखना है copter लिखना है या compare तीन में से कौन सा लिखना है उसको select करो और कहां पे click करो change पे click करो फिलाल वही हम करेंगे change पे click करेंगे change दिखाए दे रहा है आपको change all मतलब computer वड़ आपने जितनी भी बार लिखा है उतनी बार सभी तो मैं computer को select करके change कर रहा हूं और यहां पे spelling and grammar check is complete complete हो चुका है भाई और यहां पे आपको दिखाए रहा है यह proper तो F7 का इस्तमाल हमने जान लिया कि क्या होता है F7 में हम spelling and grammar check कर सकते है इस word का meaning अगर हमें जानना है तो हम shift F7 प्रेस करेंगे F7 का और एक combination बनता है shift के साथ shift F7 से आता है एक और task pane word के अंदर थिशॉरस यहने synominance इसका similar word तो यहां पे processor, processor, CPU, computer related word का यह आपको बता रहा है similar words बता रहा है shift F7 यह combination भी याद रखना है चलिए अभी आगी के shortcut की तरफ बढ़ते है वो है F8 इसका Excel में ज्यादा इस्तमाल होता है Excel में आते हैं और यहां पे कुछ content मैंने type कर लिया, कोई भी content हो सकते है content यहां पे एक number ही type कर लेता हूँ और इसे repeat कर देता हूँ अब यह repeat कैसे किया मैं आगे बताऊंगा आपको आगे shortcut keys है फिलाल यह content आपको देख रहा है यहां पे मैंने cursor रख दिया और यहां से मैं select करना चाहता हूँ right side में तो मुझे shift और right arrow दबाना पड़ता है shift और down arrow दबाना पड़ता है मैं एक ही की से arrow key right arrow दबाऊंगा तो select होना चाहिए left arrow bottom arrow आप arrow वैसे select होना चाहिए तो मैं cursor जहां पे भी रखाँ वहां पे मुझे selection lock करने के लिए keyboard के पर मैं F8 button press करूँगा जैसे मैं F8 एक बार press करूँगा तो यहां पे नीचे दिखाई देगा extend selection करके आपको एक option बता रहा है extend selection होगा F8 आपका active हो चुका है right side में आप जाओ right arrow प्रेस करो बस control shift कुछ नहीं right arrow प्रेस करो down arrow प्रेस करो automatically उस select कर रहा है आप arrow प्रेस करोगी आप उस selection पे cursor lock हो चुका है दीखिए 45 आपने लिखा था 40Y जो आपने select किया था D6 cell में तो वो selection उस position पे lock हो चुका है याद रखिए फिर से F8 प्रेस कीजिए अब देखे extend selection नाम यहाँ पे जो था वो निकल गया है और आप down arrow प्रेस करोगी तो आपका cursor SMO होगा तो जिस position पे आपका cursor उसी पे lock करने के लिए आप F8 प्रेस करोगी यहाँ पे नीचे वो आपको instruction दे देगा status bar पे कि क्या status है extend selection आपने on कर लिया है अब आप down arrow प्रेस करो select हो गया आपको कोई combination प्रेस करने के जुरुरत नहीं shift हो गया अब F8 दुबारा प्रेस करोगी selection हट जाएगा so F8 का इस्तमाल एक यह होता है दूसरा F8 वर्ड और Excel में alt F8 होता है alt F8 macros की बिंडो लाने के लिए अब यह macro जो होता है Excel में programming करने के लिए work fast करने के लिए Excel में अगर आपको macro आता है word में अगर आपको macro आता है और इसके उपर मैंने अल्रड़ी वीडियो बनाए learn more चैनल के उपर सती सर बोलते हैं कि गदा मजदूरी करना छोड़ दो और बहुत सारे लोगों ने उसे देख लिया यह वाला वीडियो गदा मजदूरी करना छोड़ दो यह जरूर देख लेना आप learn more चैनल पर जाके डिस्क्रिप्शन में आपके लिए लिंक भी देता हूँ Excel में हम काम कर रहें लेकिन गदा मजदूरी कर रहे है मतलब macro का इस्तमाल हम नहीं कर रहे Macro में काम automatic होता है वो कैसे उस वीडियो में पता चलेगा I'll tap it macros की window लाने के लिए आगे की तरह बढ़ते है F9 यह shortcut की है F9 यह shortcut की Excel के अंदर बहुत important role play करती है मैं आपको एक छोटा से example दिखाना चाहूँगा मैंने बहुत बार समझा है भी मेरे Excel के अलग अलग वीडियो में यह पर मैंने एक formula लगा Excel के अंदर और यह formula में जो यह selection है यहाँ पर नंबर अलग अलग टाइप करता है क्योंकि वह एक ही नंबर सब जगा पर दिखा रहा है क्योंकि सब जगा पर वैसे भी 45 लिखा गया था तो अब मैं यहाँ पर some formula कोई भी formula लगाओ उसके अंदर जो range आप select करोगे जो भी range select करोगे उसका calculation आप देखना चाहते है उसके अंदर कोई कोई से number है तो यहाँ पर F9 आप press कर सकते है और यह F9 हटाने के लिए control Z दुबार range में आने के लिए इस तरह से इसे हटाने के लिए बाफिस formula में आने के लिए तो F9 से आपको पता चलता है कि आपने उसका क्या result है उसमें क्या आता है और अप एक एक formula को separate separate भी calculate यहाँ पर F9 की जरिए कर सकते है यह manual calculation का role भी play करता है जैसे मैं यहाँ पर formulas tab में जा रहा हूँ और formulas tab में यहाँ पर calculation options में यह देखिए formulas tab में Excel में calculation option में मैंने manual mode रखा है अब मैंने यहाँ पर एक formula लगा दिया is equal to sum manual mode लगा दिया दिखिया और मैंने enter कर दिया यहाँ पर answer तो आगया 913 अब मैं यहाँ पर एक value change कर लेता हूँ तो यहाँ पर नीचे update नहीं हुआ है तो मैं अगर यहाँ पर keyboard पर F9 प्रेस करूंगा आप इसका use कर सकते F9 से calculate होता है F9 जब आप प्रेस करके सारे जो formula आपने update किये वह सारे के सारे यहाँ पर update हो जाते है आप बोलते है manual mode का क्या इस्तमाल होता है वह तो excel में आपको पता चल जाएग अगर आप excel सीख चुके होंगे manual mode का बहुत सारे इस्तमाल है जब आपके हजारो फॉर्मूलाज है और जब एक साथ calculate होते तो excel sheet hang होने के चॉइंस से रहते है तो manual mode लोग activate कर देते है फिलाल मैंने automatic mode दुबार activate करके रख दिया है So F9 बटन यहाँ पर आपको समझ मैं और F9 का control के साथ इक combination होता है excel को minimize करने के लिए मैं control F9 प्रेस करूंगा तो excel minimize हो जाता है control F9 यह देखिए excel नीचे minimize है मैं दुपर open करता हूँ control F9 से minimize हो जाता है maximize नहीं होगा maximize minimize के लिए अलग से shortcut की आगे है लेकिन यह control F9 का combinations मैं आपको बता रहा हूँ अच्छा ठीक है अब next shortcut की तरफ बढ़ते वह है App 10 function में App 10 का क्या इस्तमाल है मैं इसे control और shift के साथ इस्तमाल करना चाहूँगा पहले मैं shift App 10 का इस्तमाल बताऊंगा यहाँ पर Excel में right-click करना चाहता हूँ तो मैं इसके उपर माउस से right-click करता हूँ लेकिन मुझे mouse के बेगर right-click करना है तो माउस के बेगर right-click करना है shift App 10 प्रेस कीजिएगा shift App 10 यह देखिए right-click का shift App 10 आप desktop पे भी प्रेस कर सकते मैं से minimize कर देता हूँ shift App 10 प्रेस करता हूँ आप folder select करते हो इसके उपर भी आप right-click करना चाहते है shift App 10 तो shift App 10 right-click का यह आप एक इस्तमाल हम कर सकते right-click कीज का उसके अलावा control App 10 के साथ क्या होता है अगर आपने यह Excel स्क्रीन ओपन रखे और इसे रिश्टोर करना है control App 10 च्टोर्टी कर दिये control App 10 right-maximize हमने FI के साथ इसका इस्तमाल देखा था right- तभी हमने मैंने बताय था आपको कि FI के साथ इसका इस्तमाल होता है windows को च्टोर्टी करने के लिए restore करने के लिए control App 5 के साथ Excel के अंदर, Alt FI के साथ यहां पर दोनों होता है control App 10 control App 10 control App 10 से छोटी होगी restore Maximize restore Maximize करने के लिए control App 10 का इस्तमाल कर सकते है और Alt के साथ इसका combination इस तरह से रहेगा अगर आप Alt App 10 प्रेस करते हो तो यहां पर selection pane open हो जाता है जिसे आप आपके जो भी object है इसे यहां पर मैंने insert में चार्ट है या फिर picture से जो भी है मैं कुछ shape से यहां पर ड्रॉ कर रहा हूँ तो shape को यहां से आप select भी कर सकते है or hide भी कर सकते है तो यह selection pane open करने के लिए आपको Alt F10 यह button प्रेस करना होता है यह shortcut की भी याद रखिए यह word excel power point में सब में use होता है Alt F10 selection pane का dialogue box यहां पर task pane बोल सकते है यह open हो जाता है selection pane मैं आपको यह पर दिखा रहा हूँ F10 अमने जान लिया अब बार है F11 की दोस्तों F11 होता है full screen के लिए आप windows explorer open करो या फिर आप कोई भी like chrome browser open कर लो जिसमें इस browser को आपको full screen करना है जैसे कि यहाँ पर मेरी website आपको दिखा दे रहे मैं F11 press करता हूँ यह देखिए F11 press करते ही क्या हो रहा है यह full screen हो रहा है पुरा पूरा यहाँ जो उपर का menu सब गायब हो रहा है F11 दोबारा press कीजिए यहाँ पर आपको F12 से पता चल जाते है अगर आप एक प्रोग्रामिंग सीख रहे हो तो आपको पता रहना चाहिए F12 से आप इस website का backend देख सकते यानि की coding देख सकते राइट यानि की कुछ coding इसकी HTML CSS की वह आप देख सकते है F12 की मदद से ब्राउजर के अंदर F12 का इस्तमाल यह होता है Excel और Word के अंदर जान लेते है Excel के अंदर इस फाइल को अल्रेडी मैंने सेव कर चुका हूँ सब्सक्राइब लेता हूँ मैंने यहाँ पर फाइल ओपन की टेक्स फॉर्मॉला ओली फाइल ओपन कर ली अब यह टेक्स फॉर्मॉला ओली जो फाइल है यह मैं क्या करना चाहता हूँ अगर मैं इसे कंट्रोल एस करता हूँ तो कुछ नहीं होगा मैं से डॉब्लिकेट सेव करना चाहता हूँ और जाहता हूँ इस परम्क्शन कहरे बेक्स नोली आतए फाइल को सरereum ओर कंट्रॉल आपट्रोज करऊता होता है परदेट जोलुक्त है उपन कांट्रोल कोल्व एसिटमाल हम ने चाहता है हमने फ1न टू एफ binnen यह function key का इस्तमाल यहां पे जान लिया है दोस्तों, पूरा practically इस्तमाल यहां पे हमने सीख लिया, अब हम आगे बढ़ रहे हैं यह वाले panel पे, जो की keyboard की उपर आपको दिख रहा है, home insert वाला जो panel है, page up, page down वाला, तो उसे हम सीख लेते हैं, सबसे पहले हम home key का excel में इस्तमाल जाएगा, इस तरह से, अगर मैं control home button प्रेस करूँगा, control home, तो मेरा directly a1 cell पे करसर जाएगा, control home, यह देखिए, control home, a1 पे करसर जा रहा है, जहां पे मेरा content start हो रहा है, home प्रेस करता हो, तो यहां पे, अगर आप home word में आते है, suppose word में, word में भी दिखा जीता हो, क्यूंकि सब जगा पे इस्तमाल करना चाहिए, यहां पे cursor end में रखा है, इस line के ending में, यह sentence के ending में, यहां पे इस line के ending में, home प्रेस करते हो, तो आप डिरिकली, यहां पे word के page के beginning में आ जाओगे, right, so control home, क्या होता है, यह देखिया, cursor, cursor पे ध्यान रखिए, यहां पे cursor आ चुका है, so control home क्या होता है, आपको समझ में होगा, अब हम end के बारे में जान लेते हैं, वैसी control end प्रेस करोगे तो आप ड्रेकली ending में आ जाओगे इस paragraph के, और cursor आपका इस line पे starting में, और keyboard end button प्रेस करते keyword पे, तो ending में आ जाओगे, यह देखिये, यहां पे धान दीजे, यह blinking लाइन जो इसेरी इसितमाल कर सकते है, control shift, अगर में प्रेस कहाता हुद या पे, control shift और home, sorry, cursor या पे रखता हूँ, पहले, control shift to home, तो यह देखिये, पूरा को पुरा, यहां से आ तक select हो गया, अगर cursor starting में रखता हूँ, control shift end रखता हूँ, तो पूरा को पूरा यहां से यहां सी यहां त करकी का इस्तमाल मैं आपको बताना चाहूंगा बहुत सरे लोगों को इसके बारे में पता नहीं होता है इंसर्ट शॉट करकी एक तो आप कर सकते हैं यहाँ पर जैसी आप अपने कंटेंट टाइप करने के लिए लिए आपको कंटेंट ओर्राइड करना है तो इंसर्ट का इस्तमाल आप कर सकते हैं जैसे मैंने लिखा यहाँ पर ABCD कुछ भी लिखा है वड़यो और अभी मैंने करसर यहाँ पर स्टार्टिंग में रख दिया अब मैं ABCD को यहाँ पर हटाना चाहता हूँ और उसकी जगर ओर करसर मेरा स्टार्टिंग में दिया जेकिए मैं जुम कर नहीं दिखाने के लिए आपको अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा इंसर्ट वड़ंगए पहले पर कीबोर्ड पर प्रेस करोंगा जैसे में इंसर्ट प्रेस करूँग यह देखिए कुछ हाइलाइड हो रहा है अब क्या होता है कि आपको सब्स बीच में से कोई word हटा कि उसकी जगह overlap करने दूसरा word तो आप क्या करो उस insert की को दबा दो आपको दिखाए दे रहा है क्या कर रहा है आप ट्राइ करो इसे insert की दबा कि आप टाइप करने जाओगे तो वो वो राइड कर देगा उस word की उपार उसके अलाव अगर आपने यहां पे कुछ content copy कर लिये हैं और यहां पे पेश्ट करना चाते हैं तो आप शिप्ट इंसर्ड भी दबा सकते हैं शिप्ट इंसर्ड दबाईए वो content पेश्ड भी हो जाएं पेश्ट के लिए शिप्ट इंसर् तो पता चलाओगा अब यहां पे हमने home end देखा हमने insert भी देखा अब हम page up page down और delete का भी इस्तमाल देख लेते हैं page up page down में क्या होगा कि इस page पे suppose आपका cursor है page up आप उपर आ जाओगे page up page up से उपर आओगे page down से आप नीचे एक page scrolling होगा right page down से नीचे page up से उपर simple है scroll करने क लिए इसका इस्तमाल आप कर सकते है आप एकसल में page down यह देखिए page down page down एक एक पेज आप नीचे आओगे page up से उपर up and down scroll करने के लिए आप इसका quickly इस्तमाल कर सकते है page up page down keyboard से आप scrolling कर सकते है pen down right page में pen down scroll करने के लिए mouse की जरुवत नहीं है आपको ऐसे भी अब यहापर content को हटा देना है तो select करो और delete button keyboard पे दबाओ तो delete का इस्तमाल तो भई हर कोई जानता होगा लेकिन हर जगह पे यूज़नी करना है मतलब आपको कोई important pilot एक स्टॉप और आप जाकर delete button दबा रहे हो तो यह file delete होने वाली है तो file folder content सब कुछ delete करने के लिए आप यूज़ कर सकते है यह पे delete key ओके तो यह panel में जो 6 keys होती है वो 6 की 6 हमने एक साथ जान ली देख ली समझ ली right अब हम कुछ बड़े-बड़े keys यहाँ पे जान लेते है अब हम next उपर उसी panel के उपर जो keys दिखाए दे रही है वो है print screen, scroll lock और pause break इसका इस्तमाल जान लेते है print screen का बहुत ही interesting इस्तमाल है जैसे कि मैं यहाँ पे word में काम कर रहा हूँ और मुझे क्या करना है suppose desktop का कोई screenshot यहाँ पे लाके रख देना है तो मैं क्या करूँगा इसे minimize कर देता हूँ यह जो screen है desktop पे दिखाए दे रही है यह पूरी screen का screenshot में चाहता हूँ right control V जो मैंने वहाँ पे जहां पे मैंने print screen दबाया था वह पूरा screen प्रिंट होके आ रहा है with mouse highlighter भी mouse highlighter बंद कर देता हूँ और मैं चाहता हूँ यह delete कर देता हूँ मतलब मैं चाहता हूँ इस excel की screen है इसका screenshot चाहता हूँ मैं यहां पे प्रिंट screen दबाऊंगा वर्ड मैं आके paste करूंगा control V वाओ पूरी की पूरी screen यहां पे paste हो जाती है right और इसका दूसरा combination है print screen का अगर आप इसे वर्ड में नहीं लिना चाहते है लेकिन आप इस screen को save करना चाहते है जैसे आप यहां पे कुछ विजिट करें वेबसाइट पे अभी से आप वर्ड में बार बार को न ओपन करके paste करेंगा मैं इसे save करना चाहता हूँ तो मैं window और print screen दबाऊंगा window और print screen जैसे में windows print screen दबाऊंगा screen थोड़ी सी blink होगी और आप जाओगे अपने windows explorer में window e प्रेस करो windows explorer में जाने के लिए window e file explorer में i mean to say so file explorer आगे आपका और जहां पे आपको यहां पे pictures option मिल जाता राइट इसमें windows 10 या 11 जो भी आपके पास है pictures में जाई है और pictures में screenshot करके folder आपको मिल जाता है जिसमें आपको डहर सारे screenshot मिलेंगे मेरे डहर सारे screenshot यहां पे है तो यहां पे यह screenshot भी आपको दिखाए दे रहा है जो आभी हमने किया था तो screenshot directly save हो जाता है as a image screenshot folder में documents के अंदर pictures के अंदर वापे है उसके लिए आपको window print screen यह वाली shortcut की दबा देनी है दबा दी काम खतम अब आगे बढ़ते हैं अब यहां पे हम next shortcut की जानने वाले वह है scroll lock इसका इस्तमाल मैं excel में दिखाना चाहूंगा तब आपको पता चल जाएगा scroll lock का इस्तमाल जब होगा तब अब मैं देखिया यहां पर down arrow press करो यह scroll हो रहा है आप arrow press करो यह scroll हो रहा है मैं नीचे जा पा रहा हूँ इस तरह से उपर भी जा रहा हूँ अगर मैंने यहां पर scroll lock दबा दिया यह scroll lock है इसका मतलब आपका down arrow आप arrow नहीं press हो रहा है sales selection change नहीं होगा आपको यहां पर क्या हो रहा है scroll हो रहा है पूरा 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 आप Excel में राइट और scroll lock फिर से बंद कीजिए आप देखिया down arrow आप arrow प्रेस कीजिए क्या हो रहा है यह pause के लिए पूरा ने computer में ज्यादा इस्तमाल किया जाता था अब भी है कुछ जगह पे इसका इस्तमाल तो मैं दिखाना चाहूंगा मैं यहां पर चालू कर रहा हूं DOS का कैसे चालू करते देखाता हूं मैं आपको यहां पर आपके सामने आता है DOS window यानि CMD window अब यहां पर कुछ running है जैसे कि मैंने यहां पर कोई website का IP address डाल दिया facebook.com और उसको मैं पिंग कर रहा हूं अब मैं control pause button वाफिस दबा दू तो यह दुबारा इस तरह से चालू हो जाएगा control pause button आप इसे इस इस इसथा हो गया फिर से control pause दबाएंगे आप यहां पर दिखाए देगा आपको यह pause इस तरह से pause का मतलब होता है कि कोई चीज stop करना जैसे आप वीडियो चल रहा है तो pause करना चाहते है तो वो उसके लिए basically होता है लेकिन प्रोग्रामिंग के अंदर इस श्रॉट करकी को यूज किया जाता है कमेंट कीजिएगा साथी में एक request है आपसे चैनल पे नए महमान हो तो subscribe कर लिजएगा और एक important information देना चाहूंगा आपको आजकल AI का जमाना है जी यहां दोस्तो AI का जमाना है और AI के साथ काम करना हर किसी को आना चाहिए नहीं तो बोरिया बिस्तर आपका बाहनना पड़ेगा यह जो image आपको screen पे दिखा रहा हूँ यहां पे robot आपकी जगर लेने वाला है और आपको अपना बोरिया बिस्तर बान के चला जाना पड़ेगा ऐसा होगा क्या अगर आपके मन में सवाल रहेगा कि वही ऐसा सही में होगा ने ऐसा नहीं होगा बट होगा क्या AI will not replace you guys the person using AI will definitely do जियां दोस्तों जो person AI use करना अच्छी तरह से जानता है वो आपको replace कर सकता है because आज से 20 साल पहले जब computer आया तो तो किन-किन लोगों की नोकरी खत्रे में हो गई थी basically जिनको computer use करने नहीं आता था वहाँ पे computer operator आ गया था मतलब computer operator ने उनकी job ले ली थी खा गया था वो right वैसी AI will not replace you but the person using AI जो person AI अच्छी तरह से यूज करता है वो आपका job ले सकता है तो इसलिए आपको AI, Microsoft, Excel, Word, PowerPoint इनमें यूज करना ना च्छी और इसके लिए मैंने live हर हपते एक webinar मैं लेता हूँ, conduct का तो दो गंटे का रहता है जिसमें ये चीज़ों का मैं explanation देता हूँ तो अगर आप interested हो इस weekend के webinar को join करने के लिए तो नीचे description में आपको link मिले की जहां से click करके आप ये webinar बस 9 रुपए में register कर सकते हैं यहाँ, chocolate से भी कम prize रखाए, chocolate का prize 10 रहता है, हमारा webinar का prize 9 रुपए में आप enroll कर सकते हैं, यह paid webinar है second thing, यहाँ पर एक important चीज़ मैं बताना चाहूँगा, अगर वहाँ पर आप link पर click करते हो और आपको seats pool इस weekend का आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग register कर सकते हैं एक साथ, और thousand लोग ही हम enroll करते हैं, एक webinar के अंदर, तो वहाँ पर seats pool लिख्या आ रहा है, तो आप next webinar के लिए register करके रख सकते हैं, उसके लिए आपको next webinar के एक लिंक मिलेगी next Sunday की, या फिर आप वहाँ पर Google form भर के रख सकते हैं, लेकिन अगर आप available हो तो ही आप enroll कीजिए, नहीं तो फिर क्या होता है, thousand registration है, उनको जिनको है basically available जो इस Sunday को available है, उनको अटेंड करनी दीजिए, तो छलि में हैं, यहाँ पर कुछ उसी की के side में आपको बड़े-बड़े keys दिखाए देरें, जैसे backspace है, या फिर enter है, इनके बारे में जान लेते हैं, बड़े-बड़े keys हम खतम कर लेते हैं, क्योंकि यह backspace तो सबको पता रहता है, basically लेकिन अब सारी shortcut keys बताना मैंने सोचा है, तो typing के अंदर backspace यूज़ करना होता है आपको, okay, erase content होता है, और अगर आप कोई folder में हो, यहाँ पर इस folder में है आप, यहाँ पर मैं backspace दबाता हूँ, तो आप पीछे वाली folder में चले जाओगे, back, याद रखिए, backspace यहाँ भी आप दबा सकते हैं, यह कहना है मुझे, और आप यहाँ पर alt, right arrow, left arrow भी दबा सकते है, alt, left arrow, right arrow, back, पीछे जाना है, पीछे जाना है, right, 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 तो alt, left, right arrow याद रखिए, मतला आप कोई folder में जाना चाहते है, सपोज अपने dE में गये, और अपने folder उपन किया, यह वाला folder open किया मेरा, कुछ शूट का है, तो इस folder से पीछे जाना है, alt, back arrow, या backspace भी दावा सकता हूँ, alt, back arrow, लेकिन मैं आगे आना चाहता हूँ, right arrow, right arrow, इस तरह से मैं आ सकता हूँ, so alt, left, right arrow, use कर सकते है, alt के साथ, backspace का इस्तमाल तो आपने जान लिया, backspace कहाँ पर कैसे इस्तमाल करना है, अब enter का भी जान लेते है, enter तो Microsoft Word में paragraph change के लिए होता है, मैं यहाँ से नीचे आना चाहता हूँ, enter सबको पता है, दूसरा है कि कोई भी dialogue box आपके सामने आता है, उसमें जो भी options से यहाँ पर set है, अगर आप enter करते हो, तो यह save हो जाएगा, यहाँ पर देखिए, यह blue में highlighted है, आप enter प्रेस करते हो directly, तो यह यह वा ने बता दिया है, ओके, उमीद है आपनी यह जान लिया, और आप space bar का इस्तमाल भी बताऊंगा, आप बोलो गयार space bar बच्चो की चीज़े सर, क्यों बता रहे है, space, space देने के लिए होता है, लेकिन इसका shortcut key भी है न, हम Excel में अगर यह column को select करना चाहते है, पुरा पुरा इ selection, space का इस्तमाल जान लिया, तो यह थोड़ी सी बड़ी-बड़ी shortcut keys, keys के बारे में आपने जान लिया, back keys के इस्तमाल क्या होता है, और कहां पर होता है, देख लिए, अब हम arrows keys के बारे में यहां पर जान लेते, arrow keys हमारी pending है, और इसे हम पहले समझ लेते, arrow keys, arrow keys, arrow keys से up and down हो right में, windows right, right में, so windows left, right में आप इसका इस्तमाल कर सकते, right और left arrow का, right आप यहां पर उसका windows के साथ combination कर सकते, windows के साथ combination अगर आप करते हो, तो यह बहुत ही useful रहेगा, और left right arrow, अगर excel word में shift के साथ use करते, आप shift right, shift left, ऐसा selection के लिए यह उता है, वर्ड में भी देखिए, shift right, shift shift up arrow, shift down arrow, इस तरह से shift right, left, इस तरह से भी इस्तमाल कर सकते, selection के लिए आप इनका इस्तमाल कर सकते, आप direction के लिए भी इस्तमाल कर सकते, selection के लिए इस्तमाल कर सकते है, और यह arrow keys कैसे इस्तमाल करनी डेफिनिटले आपको समझा होगा, arrow keys, navigation keys भी से बोला जाता है, page को navigate करने क लिए इस्तमाल किया जाता है उपर नीचे लेट राइट ओके नैविकेशन कीज के बाद हम बढ़ते हैं यहां पर निक्स्ट की तरब जो की हमारी कीज आपको दिखाई देरी या पर टैब करके है तैब का इस्तमाल में आपको यहां पर इसलिए बताना चाहँगा क्योंकि व दिखर है आपको यह टैब से क्योंकि आप जैसे कीवूड पर ठैड बटम प्रेस करूगे आपका 1 पे जमप होगा अप यहां पे कुछ लिखने है लिख सकते हैं जैसे आप दुबारा अप्र कर प्रेस करूगे नो mic क्रें पर इंटर करूगे टैब तो यह टैब से क्या हो अगर आप Alt-Tap करते हो तो एक program से आप दूसरे program में या दूसरे explorer file में वगरा जा सकते हैं जितनी भी open program है यहाप को दिखाए दे रहे और आपकी इसमें भी जा सकते हैं Alt-Tap करो Alt-Tap करो इसमें से इसमें इसमें जाओ या फिर Windows टैब करो कुछ इस तरह से आपको पुरा पुरा डेक्स्टॉप न्यू डेक्स्टॉप लेने के लिए ओप्शन आ जाता है यहां से आप कर सकते हैं अल टैब पता चला Windows टैब भी इस्तमाल कीजिए और टैब वैसे भी इस्तमाल करना आपको पता चला होगा टैब के बाद Caps Lock नीचे दिया है उसी के नीचे आपको दिखाए दे रहा है Caps Lock कीबोड पे मैं आपको दिखा रहा हूँ साथ में So Caps Lock अगर मैं प्रेस कहता हूँ तो light on और off होती है कीबोड की उपर और यह सभी कीबोड की उपर standard format रहता है अगर मैं इसे on रखूंगा तो यह capital type होगा इसे मैं off रखूंगा तो यह small type होगा Caps Lock के बारे में ज्यादा कुछ जानकरी मुझे नहीं देनी है इतनी जानकरी है कि capital small लिखने के लिए इसनमाल किया जदा है बच्चा बच्चा इसे जानता है बच्चा बच्चा मतलब जो computer use करते वो बच्चे ओके सो अभी आगे की तरफ बढ़ते वो है shift की shift दोनों तरफ इसलिए रहती क्यूंकि आपको जब capital टाइप करने रहते है फास selection करना रहता तो आप दोनों तरफ से shift χात इसा गास इसलित करना है तो मैं right side का shift दबाओंगा और left hand इस तरह से right hand mouvement shift दबाओंगा और left hand इस तरह से दबाओंगा इस तरह से इससे मैं उसकर सकता और right side के Qí alphaba today से मीजR keyword पर P type करना है तो मैं right hand to shift शीप्ट से capital later आता है जब caps lock on औरेगा तो रहेगा तो वह later capital में आजाएंगे caps lock off रहेगा तो वह later capital में आएंगे हैसा मी कह रहा हूँ और caps lock on रहेगा याँ पे तो लेटर small में हैंगे मतलब capital मेरा caps lock on गीबोर के पर मैं shift के साथ जो भी की आप करूंगा तो वो small में आ जाएंगे तो यह वाइस वर्सा हो जाता है याद रखिए caps lock on रहेगा तो small में आएगा और caps lock up रहेगा तो capital में आएगा तो shift आप एक alphabet capital में लिखना चाहते हैं जैसे computer का c capital तो shift c और उसके बाद computer इस तरह से आप एक alphabet के लिए shift का इस्तमाल कर सकते हैं और shift का तो बहुत सारी combinations मैंने आपको बताएं अलग-अलग combinations हमने देख भी लिए selection हो गरा के लिए control तो पूरा combination में use होता है भाई control अगर करना है आपकी computer को तो आपको control की के उपर command अच्छे से होने चाहिए control A होता है control B होता है control C होता है control D होता है और सारी shortcut keys में बताने हो लो control A to Z don't worry so control के साथ सारी combination हम देखेंगे next shortcut क्या आप windows है windows M अगर आप press करते हो तो minimize हो जाता है तो windows के ऐसे डेर सारे combination और इसके उपर already मैंने एक वीडियो बना है जो कि मैं आपको description में दे रहा हूँ Windows के combination का एक वीडियो Windows के combination जो आपको पता होनी चाहिए shortcut key का एक अलग सा वीडियो है वो आप जरूर देख लेना description में link है आपके लिए मैंने सारी चीज़े बनाई यार आपको बस एक साथ मैं दे रहा हूँ यहाँ पर इस वीडियो के अंदर अब मैं यहाँ पर आगे बढ़ना चाहूँगा और यहाँ पर Windows बटन अगर आप प्रेस करते हो तो यह पर Windows का यह भी आ जाता है पता रहेगा आपको इस तरह से चलो ठीक है Windows के बाद अल्ट की आती है और अल्ट के भी बहुत सारी कॉम्बिनेशन होते है अल्ट के साथ मैंने और भी कॉम्बिनेशन पहले भी आपको बताया अल्ट करो तो उसका क्या अलग सा कॉम्बिनेशन होगा वह हमने देख लिया है तो यह कीबोर्ड की उपर दो पर Ctrl X सब्सक्राइध में चुम्प्ट नमबर यहां को नमब्लग इन गठावर अगर आपको नमब्लग बंद करो अगर थे नमब्लोक बंड बंद करते हैं और यह बटन से बंद किया, अ Benukop कोकुल आपकोर द является ř. यह दिखिए झाल कर भी तो और यह एकल अगर राइध को तो cursor आप हो जाएगा, 6 प्रेस करूगा तो right में जाएगा, 4 प्रेस करूगा तो left में आएगा, तो यह यहाँ पर arrow जो है वो activate हो जाएगे number की ओपर, अगर आप ध्यान सो देखोगे, तो 2, 4, 8 और 6 पर arrows दिये गए, और वो navigation के तोर पे भी आप number की को use कर सकते हैं, अगर मैं number करने के लिए, प्लस, प्लस करने के लिए, इन सभी का इस्तमाल आप mathematics calculation के लिए कर सकते हैं, नुमरिक की pad आप mathematics calculation के लिए भी कर सकते हैं, so यह आपको पता चला, और num lock का एक interesting combination में आपे बताना चाहूंगा, जो की आपको जरूर जानना चाहिए, पता होना चाहिए, अगर आपने file explorer open किया, windows E, यहापे, और मैंने h drive, कोई भी drive select किया, और इसके अंदर की जितनी भी subfolders से मैं एक साथ देखना चाहता हू, subfolders, सारे के सारे, तो मैं num lock प्रेस करूँगा, और जो num lock प्रेस करने के बाद ध्यान से दिखिए, number lock प्रेस करके, number lock के साथ, मैं multiplication वाला sign, जिसे बोलते हैं, वो प्रेस करूँगा, तो यहापे देखिए, subfolders सारे के सारे open हो रहे है, automatic open हो रहे है, तो मैं इसे बंद कर देता हू, यह बहुत टाइम लगाएगा, क्योंकि मेरे बहुत सारे folder है, तो subfolders एक साथ open करने के लिए आप उसका इस्तमाल कर सकते है, यह एक alphanumeric keys और उसके बाद हम लाश में लेंगे alphabetic keys, alphanumeric keys आपके keyboard के उपर यहाँ पर दिखाई दे रहे है, तो सबसे पहले alphanumeric keys में आपको tilt sign दिखाई दे रहा है, जो कि आप इस्तमाल कर सकते excel के अंदर general format लाने के लिए, मतलब यहाँ पे suppose एक number है, और मैंने number इस तर number है, उपर number है, इसको मैं general में दुबारा convert करना चाहता हूँ, तो मैं control, shift और tilt button प्रेस करूँगा, यह देखिए उपर देखिए क्या आ रहा है, फोकस करता हूँ, touch लेके general, यहाँ पे number भी देखिए कैसा आ रहा है, अगर मैं इसको दुबारा number में convert करना चाहता हूँ, तो यह exclamatory sign आपको अगर directly type करने हैं, तो आप keyboard के पर shift और exclamatory इस तरह से लिखोगे, shift प्रेस करके आप exclamatory sign, क्योंकि अगर आप direct प्रेस करोगे तो वहाँ पी 1,2,3,4 आ जाएगा, आलपानुमरीक है न वह नमबर भी आएंगे, shift एड़ेट, shift हैश, shift डॉलर इस तरह से आ ज आ गया, यह देखे, time format यहाँ पर time में दिख रहा है, आपको बताने की जुरूद नहीं, वहाँ पर time format आ गया, date format में चाहिए, control shift hash, जो हमारा अलपानुमरीक कीज, जो है, एक के बाद एक वह में प्रेस कर रहो, control shift के साथ, okay, control shift dollar अगर में प्रेस करता हूँ, तो यहाँ प control shift के साथ, exclamatory add the rate hash dollar percentage यह प्रेस कर सकते, अब में next shortcut की यहाँ पर प्रेस कर रहो, control shift exponentiation, यह shortcut की, यहाँ पर में प्रेस कर रहो, यानि की control shift 6 वाला जो दिख रहा है, sign exponentiation का sign है, और यह तोड़ा सा बोलने के लिए difficult है, but you can try it, control shift 6 प्रेस करती ही, यहाँ पर, control shift exponentiation sign प्रेस कर अलग-अलग convert करने के लिए आप इसका इसका इस्तमाल कर सकते, control shift के साथ, okay, उसके बाद यहाँ पर end sign दिया गया है, यह shift और end प्रेस कर सकती, यहाँ पर control shift और end का कोई यहाँ पर shortcut की नहीं बनता है, end के साथ, basically मैंने चेक किया, बद कोई shortcut की नहीं बनता है, but end का इस्तमा अगर आपको पता है, control के साथ, shift के साथ, इसका कोई combination कोई software में होता है, तो आप ज़रूर उसे बताईए, right, उसके बाद आता है next control shift, asterisk, उसका भी यहाँ पर कोई shortcut की नहीं बना है, asterisk यह shortcut keys मैंने पहले भी बताई, number और asterisk अगर आप प्रेस करते हो, तो उसका num lock, मतलब number नहीं, num lock और asterisk, यह मैंने आपको बताई था, so num lock और asterisk अगर आप control और open bracket, जिससे की हम rows को hide करेंगे, open bracket यहाँ पर जो दिख रहा है, इससे में control के साथ प्रेस करूंगा, तो वो row hide हो जाएगा, यह दिके 28 number row hide हो गया, right, याद रखिये, simple है, यहाँ पर, मैं, यहाँ पर suppose कई भी भी करसर रख देता हूं, यह 31 का है, तो control open bracket में रख देता ह इससें मालें रख देता है, यद रखिये, यह पर जाएगा, आचा, कंट्रोल जिट के साथ कर आए तो आई, शो करने के लिए, counter shift, अषा यह है,左右 हो जाएगा, अच्छा, पर ब्रेस करतो है, इससे, परदो यहाँ हो गया, लेकिन यहाँ पर CTRL SHIFT CLOSE से यहां पर SHOW नहीं होता है, इसलिए CTRL Z में करता हूँ, Undo कर देता हूँ Right, Hide Column सामने देखा, CTRL CLOSE Bracket, CLOSE Bracket जो कि यहां पर ALPANIMERIC KEYS में आपको दिखाए देता है, Right उसके बाद, Next shortcut की है CTRL MINUS, जो कि यहां पर रोज है, मुझे डिलीट करने हैं तो मैंने इसे सेलेक किया CTRL MINUS, पूरे के पूरे रोज डिलीट होंगी, आगर मुझे कॉलम डिलीट करने हैं, तो मैं कॉलम सेलेक कर लूँगा, और CTRL MINUS, इस तरह से, मुझे आप एक कॉलम एड करना है, CTRL PLUS, CTRL PLUS, Right, Keyboard पर प्लस आप प्रेस कर सकती है, या CTRL SHIFT PLUS, ये वाला जो निमरीक कीज है, CTRL SHIFT के साथ दबाना पड़ेगा, याद रखिए, CTRL MINUS, डैरिक प्रेस करेंगे, CTRL SHIFT PLUS करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप CTRL और डैरेकली प्लस बटम प्रेस करना है, निमरीक वाला, CTRL PLUS मैंने अगर, नमबर पैड में से यूज किया, नमबर पैड में से, तो वो डैरिक होगा, लेकिन आपको यहाँ वाला जो यूज करना है, जो मैंने आपको, अल्पानिमरीक कीज में बताया है, वो वाला यूज करना है, तो आपको, अल्पानिमरीक कीज में, CTRL SHIFT और प्लस इस तरह से होगा, नया कॉलम होती है, तो alt is equal to, मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ, इसमें क्योंकि प्लस और is equal to, यह दोनों भी स्की में आ रहे है, तो alt is equal to, मैंने प्रेस किया, तो यहाँ पर sum आता है, auto sum का formula, alt is equal to, automatic sum लेने के लिए, यहाँ पर alt is equal to, ड्रेक लिए, वो sum का formula आता है, इंटर बटम प्रेस स्क्वेर ब्रेकेट मिल रहा है तो अगर मैं वर्ड में इसको सिलेक करूँ सब्सक्राइब में पैरेग्राफ ले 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 तो दुबारा और इस पैरेग्राफ को सिलेक करके इसकी साइज फॉंट साइज कम करना चाहता हूँ तो मैं शॉटकर की यूज़ कर सकता हूँ Ctrl Open Square Bracket font size कम होगी decrease font और increase करना है Ctrl Open Square Bracket Ctrl Open Square Bracket square bracket क्योंकि Curly Bracket हम Shift Bottom प्रेस करके लेंगे जब भी आपको प्रेस करना है तो Shift Bottom प्रेस करके Curly Bracket आएगा लेकिन Ctrl के साथ प्रेस कर रहा है खली तो यह पर एक Ctrl Open Square Bracket सी हीए Open Square Bracket close square bracket open से यह चोटा होते जाएगा decrease font और close से बढ़ते जाएगा so open और close दोनों भी square bracket के बारे में हमने जान लिया उसके बाद यहाँ पे आगे जो shortcut की उसी के बाजू में है वो है back slash की shortcut की और pipe की shortcut की pipe हम shift वड़म प्रेस करके देंगे और back slash direct type होगा without shift back slash ज्यादा तर कोई folder आप network में रखे तो उसको access करने के लिए हम use करते जैसी यहाँ पे network में folder रख चुका हूँ तो run command में मैं यहाँ पे back slash दे दूँगा दो बार और फिर folder का या फिर जो network computer उसका नाम लिखोंगा तो यह उस computer का folder access कर लेगा network में से तो यह उस time पे use होता है बहुत सारी जगह पे इसका इस्तमाल आप folder access folder path देने के लिए इस्तमाल करते है back slash का right यहाँ पे कोई shortcut की तो इसके लिए नहीं है लेकिन मैंने आपका इसका इसका इस्तमाल बताया कहाँ पे हो सकते next अगर आप control colon या semi colon का आप करो यह देखिए करन टाइमिंग आरे जो system का time है यहाँ पर बॉटम में टाइम भी देख सकते और आज की जो डेट है recording की वह आ जाएगी control shift और यह वाला बटन फिर से colon में दबाऊंगा control shift और colon बोला जाएगा और control semicolon यहाँ पर बोला जाएगा इस तरह से याद रखिए control shift और colon इसे बोला जाता है insert current time control colon यह control semicolon हम बोल सकते इसको control semicolon insert date याद रखिए control के साथ वही keys आप दबाऊगे तो insert date हो जाएगी current date current date current timing के लिए हमने यह shortcut की इस्तमाल कर लिए है तो उसके बाद उसी के right side में एक और की दिखाएजिए कि जो की आपको inverted commas देती है excel में आप inverted commas use कर सकते अलगले formula में या फिर अगर आप excel में यह single inverted type करते हैं मतलब shift नहीं प्रेस करते डारिकल अपने टाइप किया तो कोई भी number को आप इसे text format में convert कर सकते यह देखिए कोई भी number को आप यहाँ पर text format में convert करने के लिए पहले single inverted comma यह single inverted comma यहाँ पर use कर सकते हैं so single inverted तो हमने जान लिया double inverted तो shift के साथ हम प्रेस कर सकते हैं इसका कोई shortcut की तो यहाँ पर नहीं बन रहा है लेकिन इसका यहाँ पर इस्तमाल कर सकते Excel में अलगलग formulas वगरा में और word में तो पता है आपको inverted comma कोई चीज inverted comma में लिखने के लिए आप इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद आता है next control shift greater than and less than जो कि आपको keyboard के ओपर दिखाए दे रहा है अब मैं word के अंदर इसका इस्तमाल करूंगा shift greater than इसलिए मैंने बोला क्योंकि greater than less than sign आता है मैं control shift के साथ इसे use करूंगा तो यह greater than यहाँ पर इस तरह से होगा इस तरह से होगा control shift greater than बढ़ते जाएगा font size control shift less than size कम होती जाएगी और इसका इस्तमाल आप excel वगयरा में use कर सकते है अलग लग formula में greater than value दिखाने के लिए less than value दिखाने के लिए excel में जाता है इसका use होता है mathematics sign symbol बोल सकते अब इसे उसके बाद आता है forward slash normally हम इसे slash भी बोलते और question mark वो तो आपको बताने की जरूरत नहीं इसका कोई shortcut key तो नहीं बनेगा लेकिन question mark और forward slash symbol लेने के लिए इसका इस्तमाल होता है तो हमने लगबग अब जितनी भी keys होती है keyboard के उपर वो देख लिए बस A to Z ये keys तो आपको बताने की जरूरत नहीं ABCD हम टाइप करते हैं लेकिन इनका combination में जरूरत बताना चाहूंगा या इसी वीडियो में मैं control A से लेकर control Z तक जो shortcut keys होती है वो भी आपको बताना चाहू के लिए word के अंदर ही नहीं आप Excel के अंदर PowerPoint के अंदर कई पे भी आप Windows Explorer पे भी हो यहाँ पे हो desktop पे हो आप control A बटन प्रेस करो पूरे पूरे फाइल एक साथ सेलेक्ट हो कि आप डिलेट कर सकते हैं जो भी करना कर सकते हैं आप उन फाइल के साथ control A select all right control B यह जो text selected है control B से यह bold हो जाएगा यहाँ पे आते हैं इस text को select करता हूं मैं control B बटन प्रेस करता हूं bold हो जाएगा right bold मतलब थोड़ा सा हट्टकटा होता है जाड़ा हो जाता है दिखाए देरे आपको तो यह सारा के सारा bold नहीं करना है suppose आपको को वर्ड पे highlight करना है लोगों को दिखाना है इस word पे जारा थोड़ा सा ध्यान लेक्यान है उनका तो आप इसे bold कर सकते हैं अगर books पड़े हैं तो आपने देखा होगा कुछ word bold रहते हैं तो वह आपको पता चला होगा उसको select करके आपको bold करना है इस वाले paragraph आपको repeat लिखना है तो बही control C प्रेस करो copy होगा लेकिन यह आया नहीं repeat यह तभी आएगा जब आप control V प्रेस करोगा वी velocity वाला V control V control V paste control C याद रखे control C copy मैं keyboard पे control C प्रेस करोगा copy होगा control V जब प्रेस करोगा तो ही यह पेस्ट होगा यानि उसका repeated copy आएगा जो आपने copy किया होगा text है वो जाता कहाँ पे फिर control C करने के बाद वह आ मैंने बोले है मैं इससे सेलेक करता हूँ इससे यहाँ पे मैं copy करता हूँ यह देखिए copy करने के बाद clipboard में आ जाता है जितने भी टेक्श को आप सेलेक करोगे control C से clipboard में आ जाता है right so control C copy होता है control V से paste होता है control D से क्या होगा control D से duplicate होगा लेकिन एक मिनी तुको अगर picture लिया फोटो मतलब picture फोटो एक होगा जो भी लिया आपने उसको आप सेलेक करके control D प्रेस का होते हो तो duplicate क्या बात है control D duplicate word Excel powerpoint में चीजे duplicate करने के लिए इसका इसका इस्तेमाल करते है even powerpoint में powerpoint मेरा open ही है तो इस last slide को select करके मैं control D प्रेस करता हो तो यहाँ पे आपको duplicate दि इस्तेमाल होता है यहाँ पे content है यह suppose example लेलो यहाँ पे content लिखा गया है और इसी content को मुझे repeat करना है control D क्या बात है right आगया आप formula भी repeat कर सकते है suppose आपके वास कोई formula यहाँ पे type किया हुआ है आपने suppose this cell कुछ भी कर लिया ऐसा आपने formula कर लिया और यहाँ से लेकर यह जो formula दिया है न उपर का वही नीचे आना चाहिए control D यह देखिए formula वही formula control D से आ जाता है so control D आपको पता चला excel में क्या होता है fill down इसे बुला जाता है same formula fill down हो जाएगा okay that's it control D duplicate तो हमने देख लिया control E flash fill Excel में इस्तमाल होता है अगर आपने नहीं किया तो इसका इस्तमाल Excel में ज text लिखा है जो कि यहाए suppose नाम ही लिख देता हूँ मैं और मैंने नाम लिखा है सथीज डहोड़ा लेकिन small में लिख दिया small में लिख दिया कि दू-तिन नाम लिख देता हूँ में फटा पटी ही आपे अब आपको क्या करना है कि यह जो नाम लिखे न आपको capital में चाहिए सारे के सारे आपने small में लिखे तो इसके लिए आपको formula नहीं लगाने की जरूत आप 17 डोड़े लिख दो ओके और बस control E button दबा दो क्या बात है क्या बात है क्या बात है आपको यह proper case में चाहिए लिखो और control E दबा दो क्या हो रहा है सतीशा जी अलग आपको डवले अलग चाहिए डवले हम बोल सकते उसको तो यहाँ पर मैं धवले लिख देता हूँ और control E दबा देता हूँ ऐसे बहुत सारे Central Alignment right control E तो हमने चाहन लिए अब control F के बारे में जानते हैं यहाँ पर कुछ चीज ढूननी है मुझे बहुत बड़ा paragraph है और मुझे किसी का नाम ढूनना है कुछ भी ढूनना है तो मैं control F बटन दबाऊंगा यहाँ पर बोल रहा है कि क्या दूनना चाहते हैं मैं दूनना चाहता हूँ यहाँ पर smart word कहां का है तो यहाँ पर आप देख सकते smart word आ चुका है कहां पर है right और मैं देखना चाहता हूँ word कहां पर बस word कहां कहां है word देखिए सब जगह पर highlight हो रहा है तो ऐसे आप यहाँ smartly word को find out कर सकते हैं पूरा find करना है word तो find के लिए आप control app दबा सकते हैं और word को replace करना है तो आप control h दबा सकते हैं जैसे ही यहाँ पर suppose बहुत बार लिखा गया है मैं कोई भी नाम लिख देता हूं suppose Anil is good boy ऐसा में एक sentence लिख देता हूं और मुझे इसमें जितनी भी अनिल लिखा है उसको सब जगह पे Anil को change करना है अनिल is good boy मैं ने लिखा है Anil को change करके सूनी लिख देना है कुछ भी लिखना है तो मैं control h बटन प्रेस करूंगा control h replace याद रखिए मैं find के साथ replace तुरंद बता रहो तो अभी मुझे क्या करना है कि यहाँ पे जो अनिल लिखा या फिर good यहाँ पे जो good लिखा है उसको मैंने कर दिया bad राइट और replace all कर दिया यहाँ पे देखिए good की जगा bad replace all done we made for replacement एक साथ सारे की word bad होगे मतलब good के bad होगे और boy की जगा अगर आप girl लिखना चाहते तो find out में आप boy लिखोगे और replace with में आप girl लिखोगे और replace all button पे click करोगे और magic देखोगे भाई अनिल इस bad girl मैंने कह रहो computer कह रहा है अगर अनिल किसी का नाम है तो sorry वही या तो यहां पर यह जो है ना अमिर खान ने 3D8 में यूज किया यह trick अगर आपने वह movie ध्यान से देखा है तो उस time पे pause करो जहां पर अमिर खान भी देख रहो कभी भी तो अमिर खान जहां पर वह replace करता है तो find and replace option यूज करता है वह क्या replace करता है वो सब आपको पता है लेकि 2021 है तो 2000 उसको 22 करना चाहते है तो आप definitely कर सकते है ctrl h यह एक shortcut की से जिससे बहुत बढ़ा time आपका say होता है right you don't have to find that word की कहा कहा लिखा है वो find भी करेगा replace भी कर लेगा so ctrl f find ctrl h g replace ctrl h replace अभी ctrl g के बारे में जानते है ctrl g गूटू और f5 से भी गूटू होता है यह मैंने आपको बतायता है f5 अगर आप press करते हो तो गूटू आता है ctrl g से भी गूटू आता है ctrl g से भी गूटू गूटू जहाँ जाना है जाओ ओके उसके बाद आता है ctrl आई इसको आप italic करना चाहते है ctrl i word को थोड़ा सा टील कर रहा है italic right control i control i control i control i italic word के अंदर control j justify alignment यह आप पे paragraph अगर आप देखोगे तो left में aligner right में नहीं ही तो इस paragraph को में पूरा select करता हू ctrl j करता हूँ देख चलते है ctrl j right side में भी देखिए left साड में भी देखिए left में तो पहले से रहता right में भी align हो गया ctrl j justify alignment प्रेस करने देखिएगा मैं चाहता हूँ कि भई सबोज एकसल में हम आते हूँ यहाँ पर मैं चाहता हु कुई file में link करूं कूई website में link करूं तो ब्रहा पर मैं जिख क्लिक करूँ वो फाइल पे मैं चला जाओ, मेरी important फाइल है, उस पे मैं चला जाओ, तो मैंने फाइल का नाम लिख दिया, यहापे जो भी है, Ctrl-K बटन प्रेस कर दिया, और उस फाइल को यहाँ से सेलेक कर ले, जो भी फाइल आप दिखाना चाहते वो फाइल आप यहाँ से दिखा सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे HTML का कोई भी फाइल ले लिया, यह HTML forms, ओके, अब मैं इसके उपर क्लिक करूँगा, हाइपर लिंक हो गया है, यह देखिए, HTML forms यहाँ पर उपन हो गया, राइट, तो यह आपको अगर आपने किसी टेक्स को सेंटर में ले चुके है, आप यहाँ पे देखिए, इसे लेप में लेना है, Ctrl L, Ctrl E, Center, Ctrl L, Left, अब रहे गया Ctrl R, वो है राइट, राइट में लेना है, तो Ctrl L, Left, Ctrl E, Center, याद रखिए, alignment के लिए Ctrl L, Ctrl E, Ctrl R, और Ctrl J यह alignment के लिए यूज हो थे, और यह चारों भी मैंने बता देए एक साथ, Ctrl M के बारे में जान लेते हैं, अगर इस पहरे गाप को मुझे थोड़ा सा आगे लेना है, indent लेना है, इसका indent बढ़ाना है, तो Ctrl M, Select करो, Ctrl M, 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 Intent, यहाँ पर website में मुझे कुछ image रखनी है, या प्रिंट के बाद यहाँ पर कुछ काम करना है, तो मैंने Ctrl M करके indent बढ़ा दिया, Ctrl Shift M से indent decrease होगा, Ctrl M से जिस paragraph को अपने से लेक क्या indent इंक्रीज होगा, उपर आप scale में देख सकते हैं, indent यहाँ पर बढ़ रहा है, यह indent होता है, और अगर आप Ctrl Shift M पर इस करते हैं, यह पीछे चला जाता है, चली बहुत सारे keys आपने अभी तक जान ली, अब आगे बताने से पहले मैं आपको बताओ कि अगर इन keys का प्रॉपरली इस्तमाल अलग लग सो software में करना चाते हो, तो software का अच्छा कासा knowledge आपके पास होना चाहिए, Microsoft Excel अगर आप सीखते हो, तो धेर सारे vacancies, धेर सारे jobs आपके लिए available मार्केट में, जिया अगर आप Google पर सर्च करते हो, Microsoft Excel Jobs in India, there are a lot of vacancies guys, बहुत सारी vacancies, LinkedIn पर मिलेगी, monster.com, nocrui.com, सब पर मिलेगी, तो जाकर check out करो, और इसके लिए Microsoft Excel का अच्छा खारसा knowledge अगर आपको चाहिए, तो हमने एक course आपके लिए design किया है, जो कि description में आपको link मिलेगी है, हमारे application की, skill course application पे हमारा ये Excel beginners to advanced course आप घर बैटे बैटे कर सकते हैं, not just that guys, computer hardware का course वहाँ पे available है, साथी में वहाँ पे Excel chart GPT का course अवेलेबल है, तो अगर आप interested हो, बहुत ही कम भीज में घर बैटे बैटे, IOSO Certificate के साथ, verified IOSO Certificate के साथ course करने के लिए तो जरूर इंटरॉल कीजिए, मतलब आपके Certificate के उपर specially verification ID आता है, जो कि आप LinkedIn के उपर हमारे उस particular certificate verification के link भी डाल सकते हैं, आपने profile में add कर सकते हैं, जहाँ पे दे रहे, साथ में practice file मिल रहे हो, साथ में courses मिल रहे हो, बहुत ही कम भीज में, basically आप एक student और job करना चाहते हो, तो यह skills सीखना पड़ेगा, already आप एक working professional अपने आपको upgrade करना चाहते है, salary hike चाहते हो, तो यह जो skills मेरे application और website पे available है, skillcourse.in website पे, तो जाकर अभी check out करो, और enroll कर लो, right, बहुत ही कम भीज में, क्या पता कभीज बढ़ जाए, तो ज़रूर चेक out करना, फिलाल तो आगे बढ़ते हैं, आगे के topic के और, यहाँ पे next shortcut की की तरफ हम बढ़ेंगे, वो है control and new document, बहुत simple है, control and new document, right, इसे close करना है, मुझे इस file को control and new document, right, इसे close करना है, मुझ control F12 से भी open होता है, यह मैंने आपको बताया था, control O open, control P print करना है, file को तो यह print preview mode आ जाता है, control P से, और यह control F2 से भी आता है, यह भी मैंने बताया था, control F2 और control P, print, याद रखिये, सारे shortcut की बता रहा, control shift Q, यह एक shortcut की है, जिससे आप क्या कर सकते, इस paragraph को symbol में convert कर सकते, मतल control shift Q है, that is I know, तो यह आप मैं आपको बताना चाहूंगा, control shift Q press करके, यह पुरा को पुरा है, symbol में convert हो जाता, यह देखिये, symbol में, अब इसका जादा कुछ यूज नहीं है, but control shift Q एक shortcut की है, आप control Q की क्यू नहीं है, वह आप पता कर लो, और मिली तो आप मुझे, description में, नही comment में लिखते हो, okay, so comment में वह shortcut keys लिखते हैं, मिली तो, control R, आगे जो है, PQR, control R, right element, यह मैंने पहले ही बताया था, control S, save, file को save करना है, control S, right, इस file को save करना है, save कर दो, जो भी नाम देना है, दे सकते है, अगर आपने file बना है, तो आपको save करना जूरू है, so control S करते ही, save का dial आप सेव कर सकते, यह basically आपको एक dialogue box में नाम भी पूछा जाएगा, सब कुछ है, अब यह मेरा directly online connected, इसलिए, यह आपे मुझे, इस तरह का dialogue बता रहा है, लेकिन आपके computer में control S, press करने के बाद, कुछ इस तरह से dialogue box आ जाएगा, मेरा actually, directly, यह से हो रहा है, मेरे account पे Microsoft पे, लेकिन आप control S, press करती है, आपके पास इस तरह से dialogue box आता है, कुछ वर्जिन में अलगाता है, जब आपका login रहेगा, तो, so control S, save दिया, आपने, उसके बात control T, आता है, control T, word में तो बहुत कम यूज रहा है, control T, अगर में यहाँ पे press का तो इसको, तो यह यहाँ पे, इस तर control T का इस्तमाल कर सकते, control T, यह table में convert हो रहा है, और इसके बहुत सारे इस्तमाल होते, table से data automatic calculate होता है, automatic formula apply होता है, बहुत सारे चीज़े होती है, query भी बनाए जाती table से, जो कि मेरे excel course में, मैंने detail में explain की है, so control T, insert table in excel, format आता है, na, ready-made formatted table मिल जाता है, control T, range select करके, उसके बा बड़ा वीडियो देख लिया, आर मानना पड़ेगा, आर online भी आपने इतना बड़ा वीडियो देख लिया, क्योंकि लोग movie देखने के लिए 3-3 गंटा वेश करते है, ऐसे लोग है, लेकिन आप उन में से नहीं हो, आप बढ़ाई के लिए इतना time दे रहे हो, आप यूट में गलत मिनिंग मत ले ना, हिंदी में बहुत सरे मिनिंग होते है भई, ओके, तो यापे लाइन मारो, I mean to say, लाइन ड्रॉक और अंडरले लाओ, control V मैंने बताया था, यू के बाद भी आता है, और V मतलब पेस्ट होता है, control C, जो हम करते है, copy, उसी को अगर आप दुबारा पेस्ट करना चाहते है, नीचे, copy किया हो, तो पेस्ट, control V, okay, control V, paste, समझा आपको, उसके बाद आता है, control W, close, तो मैं यहाँ पे control W, press करता हूँ, यह document, close, do you want to save it, I don't want to save it, इसमें कोई इतनी important बात नहीं रखी, मैंने, आनि इस bad girl वाली important बात नहीं है, मैं से close करना चाता ह So, control W, close, के लिए पूछा जाएगा आपको, और save करना है, तो save कर सकते हैं, यहाँ पे उसके बाद मैंने, again paragraph ले लिया, और यहाँ पे यह जो content है, मुझे cut करने यहाँ से, cut, control X, cut कर दिये, लेकिन delete नहीं किये, नीचे control V कीजे, control X से एक जगह से cut होते, दुसरी जगह पे paste ह यह example ले लो ऐसे, कि अगर आपके पास magazine है, और उसका कोई photo आपको अच्छा लगा, तो आपने उसे कईची से cut कर लिया, तो magazine में नहीं रहेगा, आपके पास आ जाएगा, cut paste हो गया, right, इस तरह से, लेकिन अगर आपने उसे xerox ले लिया, तो वो copy paste हो गया, right, cut paste और copy paste में यह फरक है, आपने कैसे से cut कर लिया, cut paste, आपने xerox बना लिया, copy paste, so यहाँ पे cut paste और copy paste definitely समझाओगा, cut करने बाद paste करना जरूरी है, copy करने बाद भी paste करना जरूरी है, तभी तो उसका result पता चलेगा, और अब final 2 shortcut की तरह बढ़ेंगे, जो कि सब की favorite होती है, क्योंकि life में अपनी घलतिया माप नहीं होती है, लेकिन computer में अपनी घलतिया माप होती है, इसलिए life में घलतिया कम करो, या करो ही मत यार, सोच समझ के करो, जो भी करना है, तो life में undo नहीं होता है, life में, कोई भी, undo यानि कि क्या होता है, एक step back, अगर अपनी computer में गलती से data delete कर दिया, औ आप CTRL Z बटन प्रेस को रो आज जाएगा क्योंकि यहाँ पर वर्ड में, Excel में, PowerPoint में, सब जगा पर CTRL Z यानिके undo आप जितना भी देखिए मैंने सब्सक्राइब बोल्ड किया, इतलिक अंडरलाइन किया, यह सारा फॉर्माट मैंने किया, अब मुझे undo करना है, CTRL Z, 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 सारी चीज़े undo हो रही है, सारी चीज़े undo, CTRL Z से undo होता है, यह देखिए, मैंने जो जो चीज़े की थी न, वो सा सकते हैं, CTRL Z and CTRL Y, फेवरेट कीज, सब कीज, सब जो भी कंपिटर में काम करते हैं, क्योंकि उन्हें अपनी गल्तियों को माप करने का चांस मिलता है, बतलब undo कर सकते हैं, अपनी जो भी गल्ती हो गई उसे, लाइप में मत कीजिएगा गल्ती, दोस्तों, यही एक मैसेज म मैं आपको देना चाहूंगा, तो दोस्तों, यह थे keyboard के 104 keys, definitely आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो like, share और comment करना, साथी में चैनल पे नए मैमानों, तो subscribe आपने किया होगा, और साथी में अगर आप ऐसे कुछ suggestion देना चाहते हैं, कि कौन सा वीडियो next topic प के लिए बने रही है, इस चैनल पे सीखते रही है, लोगों को सीखाते रही, खुद भी स्मार्ट बनिये और अपना कयाल रखिएगा, बाई बाई